इंग्नेंट में पुर्टकरलुफ खाने की बतदा की जाती है सूप के साथ और चाइना में खाने के साथ थोड़ा थोड़ा सिप करके सूप पिया जाता है और बादवकार खाने के इखताव पे सूप पेश किया जाता है लेकिन पाकिस्तान में सूप पीने के लिए कोई मख्सूस वक्त नहीं है जब मुड़ हुआ सूप पी लिया तो वोही चिकन कॉल सूप जो उसाब का फेवरिट है पंता किस तरह है इंग्रेडियंट्स तो चन है और वो क्या है हमारे चैनल को लाइक करें शेर करें, सबस्राइब करें और ये बेल बटन जरूरी दबादें ताकि जुभी मैं अपने यूँ वीडियो अप्लोड करूँ आपको फॉरन नोटिफिकेशन दिखा है चिकन कॉन सूप बनाने के लिए मैंने तरह तकरीबन आधा किलो चिकन लिया है अब चिकन की बोटियों का इंतखाब जो किया जाएगा वो बहुत ज़ादा है तो कि चिकन कॉन सूप में हमें रेशा भी चाहिए, बोटी भी चाहिए और उसके साथ-साथ हमें हड़ियों का जूस भी चाहिए जिससे यखनी बनेगी जैसे आप ये देखें इसके अंदर ज्यादा गोश नहीं है लेकिन इसके अंदर हड़ियां है इसी तरह जैसे ये गरदन का हिस्सा है जो कि हम आम तो आपे पसंद नहीं करते खाना लेकिन सूप बनाने में बड़ा का रामद होता है इसी तरह ये जो एक विंक्स का हिस्सा है इस तरह की छोटी बोटी बोटी ये भी गरदन की बोटी लेकिन इतना ये लेना काफी नहीं है क्योंकि हमें सूप के अंदर कुछ न कुछ चिकन भी चाहिए है तो उसके रिए ज़रूरी है कि कुछ पीसिस हम इस तरह के नहीं जैसे ये सीजे रेशवारी बोटी होती है या ये बोटी हो गई इसके अंदर भी चिकन मौजूद है ताके हमारी दोनों जो नीट्स है वो पूरी हो जाए अब करना में ये है कि 10 क्लास पानी पॉट के अंदर भरके उसके अंदर इस चिकन को डालना है नमक डालना है और ये साबत लसन के तीन बड़े जवे और इसी तरह देट इंच जितना बड़ा अदरक का टुकडा लेके इसको छील के उसके इस तरह ये मोटे-मोटे स्लाइस बना लिये थे इसका मकसद ये है कि गोश्ट के अंदर वादू जो एक स्मेल्स ही होती है वो यखनी पकने के दौरान जो है वो अदरक लसन के असर से वो खतम हो जाएगी और आपको यखनी मिलेगी वो आपको स्मेली फील नहीं होगी बलके खाने के लिए वो मौजू हो जाएगी ये तो हुई चिकन के बाद दूरसी चीज है जब नाम है चिकन कॉन सूप तो कॉन के बगार कैसे मुकमल होगा ये कॉन्स है एक मैंने छली ली उसका जो बाहर से एक आउटर कवर होता है उसको उतार के उसको प्रेशर कोकर में डाला प्रेशर कोकर को पानी से भरा उसमें 5-6 गलास पानी राला और उसको मैंने तकरीबन 15-20 मिनट के लिए बॉयल कर लिया जो ये बॉयल हो गई सिट्टा या छली या कॉन तो उसके ये मैंने दाले निकाल लिए सिट्टा दो बड़ा होता है लेकिन हमें जतनी मिक्दार में चिकन कॉन सूप बनाना है उसके लिए ये 1 थर्ड कप कॉन हमारे लिए मनासिब होगे लेकिन ये इसी जरह तैते हुए सूप में हमें नहीं चाहिए बलके हमें इनको थोड़ा सा पीसना है अब पीसना ऐसा नहीं है कि बिल्कुल आप उसको पेस्ट बना दे इस तरह का कि जैसे जैम की तरह ब्रेट पर लग जागा नहीं आपने उसको जड़ा मोटा मोटा सा पेस्ट रखना है कि खाते हुए कौन जो है वो थोड़ी थोड़ी से मुझ के अंदर आएं लेकिन ये बिलकुल अपनी साबुट फॉर्म में ना हो तो चने चिकन को कूप करना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले तो इसके अंदर ये चिकन पीसिस आदा फिलो जितने हैं ये इस पानी के अंदर डाल देंगे अब ये साबत लसन के जबे और अधरक के बड़े बड़े पीस ये पीस इतरा जाएंगे इसका मकसद ये है कि इनको निकालना हमारे लिए बाद में यखनी बनने के ब ग्राइंडर के अंदर मैंने एक तिहाई कप जितने कॉंस जो उबले हुए हैं ये डाले और तीन टेबल स्पून पानी डाला तो बारा भी हम चेक कर लेंगे कि देखते हैं कि कितने पानी के साथ हमारा पेस्ट ठीक बनता है मोटा मोटा सामने पेस्ट बिनाना है अभी भी मोटा मोटा कॉन का दाना मजूद है इसलिए थोड़ा साम और पानी डालते हैं इसलिए तियाद की जुरूरत है एक दम से हम लेश्कों पतला नहीं करना इसलिए दो टेबल स्पून बानी और डाल दिया इसकित ये जो कॉन चुके कम मिक्तार में है तो इसलिए हम दोबार इसको तो टाइंटर के अंदर टाल देना है साइडों से दोबार अंदर की तरफ कर देते हैं अब आपको दिखाती हूं कि किस वार्म में कौन है यह देखें इस वार्म में मेरे पास कौन आ गया है पानी के साथ कॉन को मैंने ग्राइंड किया क्योंकि यह जो पकई के दाने यह काफी हार्ड होते इसे सौफ नहीं होते जलती से ऐसा नहीं होगा कि आपके फॉरण से पिस जाएंगे बलकि यह उगले हुए कॉन्स है इनको भी पिसने में ग्राइंडर के अंदर भी वक्त लग करेंगे और सूप का हिस्सा बनेंगे यखनी को बलते हुए दस मिनट हो गया आप देखें इसकी टॉप लेवर के ओपर यह जाग आ गया है यह जाग आपको उतारवना है कि इस्तियाद से उतना हो सके यह जाग निकालते हैं अपनी यखनी को क्लियर कर लें इस स्लोली करने वाला काम है चाहें तो इस तौरां फ्लेम को भी हर्का कर दे आप इस चाप को इकठा करके लेकाल पाएं सूप बनाने में ज्यादा जो एक लंबा प्रोसीजर है वो यखनी बनाने का ही होता है और सद्यों में बार बार सूप पीने के लिए जी चाहता है फैमडी में से घर में से कोई ना कोई फर्माइश करता रहता है कि सूप बनाएगा तरह तरह की सूप है आज हम चिकन कॉन सूप बना रहे हैं और भी कई किसमों के होते हैं क्रीम ओफ कॉन सूप है टुमैटो सूप है को पॉटेट सावर भी काफी पॉपिलर है तो अगर आपके पास यखनी वजूद हो तो फटा फट उसमें चीजें एड्ट करें और जल्दी से सूप बनाके पेश कर दें काफी यह तक हमने निकाल लिया है इसके उपर जो अब दुबारा से लिड को पॉट के उपर रखने के बाद इसको पखने के लिए छोड़ देते हैं हेलो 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 जी यह नी बनके तयार हो गई है आदर विंटा में तक्रीबन लगा मीडिये वांच के उपर चिकन को हमने अधरक लसन के जो साबुत पीस थे और नमक अब डालके गल्ले के लिए रख दिया था अगर आज चाहें तो यही काम प्रेशर कोकर में फटाफट दस मिनट में भी कर सकते हैं अगर जो स्लोली कुक चीजें होती है उनमें टेस्स जादा होता है तो मैंने यसा ही किया कि इसको एक आम पॉट के अंदर ठकन देके पकाय तो यह मुझे यखनी मिल गी जिसको मैंने च्छान लिया ताकि जितनी भी वो जो एक्स्ट्रा चीजें है वो इसमें से निकल जाए और जो बोटियां थी उसके मैंने इस तरह से हरेशे कर लिये माकी के इंग्रेडियंट्स भी मैं आपको बता देती हूँ जो दस कप पानी डालकर हमने कोश्ट को गलाया था उसकी यह यखनी मौजूद है अब हम इसको नाब के देखेंगे कितनी है और हमने फाइव कप्स पूरे करने हैं अगर यखनी की मिदार काम हुई तो हम इसमें मजीद पानी डालके इसको बराबर करने के पांच कप के बराबर हमने इसको करना है और यह हमारे पास चिकर निकल आया इसके रेशे हमने किये हुए है यह कौन हमने ग्राइड किया था यखनी को पढ़ाने के बाद हमने यही काम किया था कि कौन को हमने ग्राइड किया था पॉबले हुए कॉन को और ये तक्रीबन 5 टेबल स्पून है जो ग्राइड के हुए कॉन है हाफ कप पानी के अंदर मैंने 4 टेबल स्पून कॉन फ्लोर डालके उसको घोल लिया इसकी मिदद से हम अपने सूप को ठिक बनाएंगे इसके बाद ये दो अंडों की सफैदियां मैंने निकाल दी सफैदियां मैंने रहने दी और सीजनिंग के लिए एक हलका सा फ्लेवर भी तो सूप होना जरूरी है तो उसके लिए चौथाई टीस्पून काली मिर्च पाउडर और चौथाई टीस्पून ही सफैद मिर्च पाउडर अब आप चाहें तो सिर्फ काली मिर्च पाउडर का भी इस्तमाल कर सकते हैं जो authentic recipes होती हैं उसके अंदर सफैद मिर्श का इत्तमाल किया जाता है और अगर आप चाहते हैं कि आपकी recipe original के करीब तरीन बने तो जाहर है कि आपको उसी तरीके के पिताबे चलना पड़ेगा सफैदियों का भी ऐसी है कि कुछ लोग तो पूरा अंडा इसमें आड़ कर देते हैं लेकिन original जो recipe है उसके अंदर सिर्फ सफैदी को आड़ किया जाता है नमक को भी उनने करीब रखा वायर टेस्ट करके देखनें कि अगर नमक का महसूस हुआ तो इसमें हम और एड़ कर देंगे चुक्के ये जो chicken call soup है इसको sauces के साथ present किया जाता है soy sauce, chili sauce और vinegar वगएरा तो इसलिए हमें इस बात को मद्दे नजर रखना होता है कि salt हम अपने soup में जारा कम रखे तक ऐसा नहों कि salt बहुत ददा तेस हो जाए और हमारे लिए balance करना मुश्किल हो जाए तो चले स्टार्ट करते हैं सबसे पहले तो नवते हैं कि यखनी कितनी है एक कप यखनी कर गया हमारे pot के अंदर तो इसे दो कप यखनी को मैंने नापके डाला वो जो टेन कबसे इसमें से ड्राय हुआ वो फाइव कबसी पानी था और यह हमारे पास फाइव कबसी यखनी रही अगर यखनी कम रह जाती तो फिर मैं इसके दर मजीद साधा पानी आट करके इसको थोड़ा सा पका लेती लेकिन चुके अब वही मिदार मुदूद है जो मैं चाहिए थी तो लेहाद आप सबसे पहले तो यह करेंगे कि इसको सीजन करेंगे मैंने आपको सबैद मिल्च पाउडर और काली मिल्च पाउडर का बताया था कि हम शुरू में आट करेंगे अगर बात में कॉन्फलोर मगा है यह फूरी सी गरम हो जाए तो इसके बाद इसमें हम चिकन के रेशे जा लेंगे है कि आप इसको पका कर फ्रिज में रखें और फिर दुबारा से री हीट करके इस्तामाल करें तो उसकी शकल बरकरार नहीं रहती है आपको नहीं मिलती अब यह नहीं हमारी गरम हो गई है कुछ हद तर तो इसके अंदर हम यह चिकन के रेशो को आट कर देते हैं साथ ही यह ग्रैंट की बूर कॉन को भी छोड़ा सा वजीट हीट अब होड़े तो इसके अंदर मैं कॉन्टोर एट करके सूप को थिक बनाना है इस टेफ में मैं नमक को ज़रा टेस्ट कर लेती है वो इसमें और डालना पड़ेगा तो चेक करके देखते हैं हाफ टी स्पून नमक और इसमें जाला चाहिए हाफ टी स्पून नमक मैं इसमें आट करेंगी हूँ अब मेरी पास की कॉन्टोर मुझूद है कॉन्टोर का यह है कि जैसी हम इसको पाने के साथ गोलते हैं थोड़ा थोड़ा थे इसको इसमें आट करती जाओंगी जरूरी नहीं है कि इस मिक्सर को मिझे पूरा डाहना पड़े इतनी हमें ठिकने सूप के अंदर चाहिए होती है अगर वो कम एक मिकदार से हासिल हो जाती है तो पिर हमें ज्यादा फान फ्लोर एड़ करने की जरू इसको बिलकुल पतला पानी जासा भी नहीं होना चाहिए थोड़ा सा पकने के बाद अंदाजा होता है कि कितना अपना काम किया बागी का कॉंटोर भी यह जो बीचे बैट रहा था इसको हिला के मैं एड कर देती हूं अपने सूप के अंदर चार टेबल स्पून इतना पान पानी में कुलके हमारे इतनी सूप के लिए मुनाफसित रहा है इस टेक्श पर हितियाद के जरूरत है कि यह गम से आपको नेलता है तो जाहरे है कि पतला करना मुश्किल हो जाएगा सूपको अब यह मेरे पास दो अंडों की सफैदिया मजूर है जिनको मैंने थोड़ा सा प्रेंट लिकिन इतना इतना मिन्रिक भींटा कि इसमें जाग बन जाए इसको अलका सा पंठ ना से ऑट ज़ना मेरे किराते पास चुले को मैंने मेरे हल उलका करती है ताकि कि ऐसानी से मैं स्कीं मिकसिंग कर सकूं प्राइब करें गिराती चाहांगी रेशे बनते हैं, वना एक ही जगा पर वो इकठे होके, ऐसे लगता है कि जैसे कोई एक उबलावाडना आपने इसके अंदर जाना हुए, अब इसकी कंसिस्टेंसी भी बिल्कुल सही है, यह सुप ना बहुत ज़्यदा थिक है, ना बहुत ज़्यदा पतला है, और इसको इतन है, आपको मैं दिखा दू किसा रहा है, यह स्थूटे साइज के हैं, डिनर रोल्स के लाँए, आप लेके बस eonने नहीं के, और इसने थी सोटे से भी महीं को ऐसे खुल जाते हैं, यह उत्ति नहींकि फक्षम और भी यह कत मान कर सकते हैं, और था अंदर यह कहां जाएज तो इस बोल के अंदर ये चीरों के मिक्सर से मैं तयार करूँगी कुछ ऐसा कि जो गार्लिक ब्रेट के उपर लगाया जाएगा और उसे तबे के उपर सिंका जाएगा मेरी कोशिश ही है कि आपको इस तरह की रेस्पीस बताओं जो के करना हरेके भी पॉसिबल हो और अगर आपका सोवन नहीं भी है तब भी आप ये जवदस किसम की गार्लिक ब्रेट जो है वो तयार कर सके सबसे पहले तकरीबन देर दो टेबल स्पून जितना बटर है इसके बाद एक टेबल स्पून लेसन का पेस्ट है गार्लिक पेस्ट जाए रहे हम गार्लिक ब्रेट बना रहे हैं तो गार्लिक तो लाजबन चाहिए इसके बाद ये इतालियन हर्ब है थाइम इसका इस्तमान तो अगर आप चाहें तो डाले ना डाले तब भी काम चल जाएगा और एक टेबल स्पून जितना पारी कटा हुआ धनिया हरा धनिया जो हमें गालिक प्रेट के उपर दिखाई देता है और बड़ा अच्छा लगता है अब इनको हम मिक्स करेंगे अगर आप घर का मखन इस्तामाल करें तो उसमें आपको थोड़ा सा नमक आड़ करना पड़ेगा लेकिन ये पैकेजिंग में जो मुझूद मखन होता है ये वह मेरा ख्याल है कि इतनी मिक्दार में जो नमक है वो ही मुनासिब है बड़ी नाइफ की मदब से मैं इसके हाफ इंच के स्लाइस काट रही हूँ रेस्टरेंट में भी एक सरा आपको इसी साइस के ही मिलते हैं काटते हैं इसको फॉरण मैं अंदर रखतूंगी ताके खुश् को इस तरह से ब्रेट बर लगाना है एक साइड को आपने बिलकुल हलका हलका सा लगाना है था नाम भराबर और दूसी साइड पर ब्रेट बराने के लिए और यह बन के बहुत ही मज़े के लगते हैं में काहते हैं य कि नमें डot करने के बाद मिल में सब्सक्छाना है तो यहत दो हम बसको सब चक्छाने के सब्सक्राइब में वह लेना अलादा कि शमया तो जो ऑई है वो तोड़ी प्रोटेक्टिव,-ोमेक देता है एक टीस्पून इतना ओयल जो है यह पूरे कबर को पर इस तरह टिशू की मेदद से मैं बखे रही हूं और जो इसकी नीचे बारी साइड है हमारी ब्रेट की कालिक ब्रेट की नीचे रखी जाएगी और जिसके उप्जिस साइट के लिए इसके उपर ठक्ता रखेंगे ज्यादा देन नहीं और इसकी साइट को चेंट करेंगे यह लेकिंगे साइड जाओ हो गई है एक याद चलनी जरूरी है इसका अबसूरत कलर आया है आज को मैं बिल्कुल मिनिमाम कर देती हूं और चेक करती रहूंगी अधातार इनको चेक करते रहना जरूरी है कि छोटे से साइस के है और डेलिकेट से है लसन को जलना नहीं चाहिए हमारा चिकन कॉल सूप भी रेटी हो गया है इसके उपर मैंने ये हरे प्यास के जो उपर ग्रीन वाले पार्ट्स थे उसको काटके डाल दी है कार्शिंग के तौर पे और इसके साथ पहले रखा इसको मैं सर्फ कर रही हूं रेट चिली सॉस, सोय सॉस और विनिगर के अंद है तो आपका हाथ रोख नहीं सकता दिखने में पर फुर्सुट लग रहे हो खुश्पू भी इसमें बटर्क और गार्ली की कमाल की आ रही है खाने वाला दाथ ये बगएर रहने ही सकेगा हमारे चैनल किचन 123 को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल बटन को प्रेस करजें ताके जैसे ही मेरी न्यू वीडियो अप्लोड हो आपको फॉरन पता चल जाए मेरा जो फेस्बुक और इंस्टाग्राम का अकाउंट है उस पर भी बहुत ही इंक्रेस्टिंग फूट फोटो अप्लोड होती रही है देखें और इंजॉई करें मिलती हूँ कर एक नई रेसिपी के साथ मिलती है उस पर एको आपको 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 नई रेसिधान